नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Micky min चैनल में। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। काफ़ी दिनों के बाद हम मिल रहे हैं, तो इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ, जैसे कि आप लोगों का ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है 28 दिसंबर का। तो इसमें क्या है, ये एक टेंटेटिव डेट शीट इन्होंने रिलीज़ किया है जिसमें आप लोगों का एग्ज़ाम का पूरा शेड्यूल बताया है। तो जैसे कि हम BLIS की बात कर रहे थे, BLIS, MLIS, CLIS की हम टॉपिक को लेके हम कवर कर रहे थे। तो लास्ट जो पेपर हुआ था आप लोगों का, वो आप लोगों का ऑब्जेक्टिव मोड में हुआ था। और वेरी इंपॉर्टेंट वही बताने के लिए मैं ये वाला वीडियो शूट कर रहा हूँ कि इस बार का जो आपका पेपर होगा वो ऑब्जेक्टिव नहीं बल्कि आपका Descriptive mode में पेपर होने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी ऑब्जेक्टिव वाले हैं उसका यहाँ पे लिस्ट दिया हुआ है, जैसे question paper for the following program course will be objective type और ओ एम आर बेस, जिसमें आप लोगों का आपका क्या बोलते हैं BLIS और MLIS नहीं है, बल्कि यहाँ पे CLIS है। तो CLIS का जो है वो आपका स्टिल अभी भी आप लोगों का ऑब्जेक्टिव में होगा, बट BLIS और MLIS का वो आपका Descriptive में होगा। लास्ट टाइम में भी जो MLIS का था वो Descriptive में ही था। तो इस बार आप लोगों को थोड़ा अलग लेवल का पढ़ाई करना पड़ेगा। जो लास्ट टाइम हुआ था उसको आ, वो भी डेफिनेटली वो ऐसा नहीं है कि वो वेस्ट गया जिस जिन्होंने पढ़ लिया ऑब्जेक्टिव में, आ, वो हालांकि और अच्छी बात है कि आप लोगों ने पढ़ लिया, क्योंकि मान लीजिए कल को वाइवा होता है या फिर आप कभी इंटरव्यू देने जाते हैं तो उसमें भी काफ़ी हेल्प करेगा आप लोगों को। तो कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होती, यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ बताने के लिए है। और बाकी इसमें मैं आपको बता देता हूँ कि इस बार किस तरीके से पढ़ाई करना है वो सारा हम स्ट्रेटजी इसमें डिस्कस करेंगे। और इतने दिनों तक मैं कोई वीडियो शूट नहीं कर पाया था, due to my personal reason, मैं कुछ बिज़ी हो गया था and due to my health problem I was not able to shoot videos, so उसके लिए सॉरी। और आप लोग अब आप लोगों को डिमांड पे आप लोगों को वीडियो मिलेगा और प्लस मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को हर सब्जेक्ट का जो आप लोगों को टफ लग रहा है उसके थ्योरी में कवर कराऊँ साइड बाय साइड। अभी से आप लोग पढ़ना शुरू कर दें क्योंकि ये टेंटेटिव है, बल्कि टेंटेटिव बस ऐसे नाम के लिए, हालांकि आपका पेपर इसी डेट पे होता है। तो आप लोग पढ़ना स्टार्ट कर दें, जिन्होंने पढ़ना स्टार्ट नहीं किया है उनको पढ़ना अभी शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि Descriptive mode में आप लोगों को बहुत टफ होने वाला है। ऑब्जेक्टिव मोड में तो आप फिर भी कर लेते। तो यहाँ पे आप लोगों को किस तरीके स्ट्रेटजी होनी चाहिए, प्रीवियस ईयर क्या क्वेश्चन आए थे, सारे हम डिस्कस करेंगे। लास्ट जो चार साल पाँच साल का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था सबको मैं डिस्कस करूँगा वन आफ्टर अनदर। और आप लोगों का जो पॉइंट ऑफ व्यू भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इस वीडियो में आप कमेंट करिएगा कि आप किस तरीके के वीडियो चाहते हैं, कौन सा कौन सा टॉपिक आप सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि वो हम डिस्कस करें आप लोगों के साथ, तो वो वाला हम चैप्टर लेके सबसे पहले वो डिस्कस करेंगे। बाकी अभी पूरा डिटेल वाइज नहीं करवा सकते क्योंकि हार्ड वर्क करना मतलब ज़्यादा ज़रूरी नहीं है आप लोगों के लिए अभी, क्योंकि एंड ऑफ द डे आ गया है, आपके लिए ऑलमोस्ट दो महीने भी नहीं बचे हैं, ऑलमोस्ट एक महीने ही बचे हैं। तो इस इस समय में आप लोगों को स्मार्ट वर्क करना चाहिए। तो स्मार्ट वर्क कैसे करना है वो मैं आपको पूरा बताऊंगा। आपको बस ये करना है कि कमेंट बॉक्स में आप लोगों को कमेंट करना है कि कौन सा सब्जेक्ट आप लोगों को टफ लग रहा है। अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन मुझे पता है कि कौन सा टॉपिक टफ होता है, बट मैं आप लोगों को बता के आपको डराना नहीं चाहता, क्योंकि आ, बोलते हैं ना कि पहले से कंसीव्ड जो मेमोरी होती है वो हिंडर करती है जब हम पढ़ने जाते हैं तो तो वो सब आप भूल जाएं। बट आप अपने लेवल पे आपने जो भी थोड़ी बहुत पढ़ाई की होगी तो आपको कौन सा टफ लगा, बस वो आप कमेंट करें। और प्लस आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मतलब इस लेक्चर को शेयर करें ताकि बाकी स्टूडेंट तक भी पहुंचे जिनको अभी भी कन्फ्यूज़न है कि पेपर कैसे होगा, क्या होगा। और आ, हम कोशिश करेंगे आप लोगों के हर डाउट को सॉल्व करने के लिए, हर डाउट को मतलब टेक ओवर करने के लिए। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें चैनल को और इसी तरीके से आ, लग मतलब कमेंट करते रहें ताकि आ, हम आप लोगों को उस लेवल के पढ़ाई करें। बाकी अगर आप लोगों का नहीं भी आया है कमेंट सही ज़्यादा तो फिर हम अपने लेवल से पढ़ाएंगे जिस भी जो भी हमें सही लगेगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। आप लाइक ना करें वो वो मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा, बट आप सपोर्ट इसलिए करें कि ज़्यादा बच्चों तक जाए, वो लोग सब्सक्राइब भी ना करें उसके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है, बट एटलीस्ट उनको पता तो चले कहीं पे पढ़ाई करवा रहे हैं सर, तो आप सबको मतलब उससे बेनिफिट हो, एक सिंगल स्टूडेंट को ना सही बल्कि सबको बेनिफिट हो, ये हमारा प्राइम मोटिव है। एक बात और, जिस जिन बच्चों ने लास्ट टाइम पेपर छोड़ दिया था जो जुलाई वाले सेशन के थे, तो उनके लिए आ, मतलब उनको भी सेम अब Descriptive mode में करना पड़ेगा। तो उनसे भी रिक्वेस्ट है कि आपके जो भी मित्र हैं, जो भी आपके फ्रेंड लोग हैं, उनको भेजें जो जिन्होंने लास्ट टाइम पेपर नहीं दिया था ड्यू टू कोरोना वायरस और एनी रीज़न, तो उनको भी ये वीडियोस मिले, उनको भी चैनल के बारे में पता चले ताकि उनकी पढ़ाई पढ़ाई थोड़ी थोड़ी स्पीड पकड़े, क्योंकि अपने लेवल पे पढ़ रहे हैं, मुझे पता है आप लोग उतने अच्छे से पढ़ नहीं रहे होंगे। तो ये आप लोगों के इंट्रोडक्शन क्लास है, आप जो भी आपके डाउट हो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में बेझिझक पूछिए। और अब से हमारा जो जो क्लासेस होगा वो आप लोगों के मतलब डिमांड पे ही आएगा, आप जो भी बोलेंगे उस तरीके से पढ़ाएंगे। बाकी हम लोग जो लास्ट ईयर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो तो हम हर रोज़ आप लोगों को एक वीडियो तो उसका मिलेगा ही मिलेगा। बाकी उसके साथ थ्योरी अगर आपको कोई समझनी है तो उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तभी हम लोग उस, उसको टेक ओवर करेंगे, नहीं तो हम अपने लेवल से उस चीज़ों को कवर करेंगे। तो आप लोग और बाकी हम टू टू सेवन।
का और टू टू वन का ऑलरेडी हमने Descriptive mode में डाल रखा है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसको देख ले। टू टू वन का पूरा कंप्लीट मैंने थ्योरी पढ़ा रखा है, अगर आप वो पढ़ना चाहते हैं तो वो पढ़ ले। डिस्क्रिप्टिव बॉक्स में मैंने लिंक डाल देना है, वो आप देख लेना। और टू टू सेवन का भी पूरा कराया है, कैसे मतलब कैटलॉगिंग करते हैं तो वो सारी चीज़ें बताई हैं, तो वो भी आप लोग देख लें। और फिर भी कोई डाउट हो मन में तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और जिनका अभी तक रिज़ल्ट नहीं आया है वो पैनिक ना हो, अभी रिज़ल्ट आने वाला है टू टू सेवन का। और जो फेल हो गए हैं उनके लिए भी सेम पढ़ना आपको फिर से पड़ेगा, तो आप लोगों को अब Descriptive mode में ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा। बाकी अगर आपने ये वाला नोटिफिकेशन नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिए, सारा यहाँ पे मॉर्निंग इवनिंग का यहाँ पे टाइमिंग दिया हुआ है और डेट कब से है यहाँ पे सारा मेंशन है, जैसे eight two two thousand twenty one, nine two two thousand twenty ऐसे स्टार्ट हो रहे हैं पेपर। आठ तारीख से आपके आठ फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं और देखिए लास्ट तक कहाँ तक जा रहा है आपका वो पूरा मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। ये देखिए तेरह तीन दो हज़ार इक्कीस तक जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे पूरा अपना जो भी है वो देख लें। और ये वाला जो है ये भी ये pdf मैं डाल दूंगा ग्रुप में। और अगर, अगर आप लोगों को नहीं मिला, हालांकि मेरे को लगता है सबको मिल गया होगा, बट जिसको नहीं मिला है वो ये वाला pdf देख ले और अपना कोर्स अब उसके अकॉर्डिंग आप लोग प्रिपरेशन करना शुरू कर दें। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।